मित्रों नमः संस्कृताय। Sanskritganga दारागंज प्रयागराज से हम SarwagyaBhooshan आपका स्वागत करते हैं इस ऑनलाइन कक्षाओं में। अब इकाई सात में हम आपसे चर्चा करेंगे पाश्चात्य काव्यशास्त्र, अरस्तु, लांजाइनस और क्रोचे। अरस्तु के विषय में आप शायद पढ़ चुके होंगे, इसके पहले ये वीडियो बन चुकी है। आज हम लांजाइनस के बारे में आपसे थोड़ी चर्चा करेंगे। लांजाइनस का जन्म लगभग प्रथम शताब्दी से तृतीय शताब्दी के मध्य हुआ था, अर्थात इनका जन्मकाल निश्चित नहीं है। कुछ लोगों का मानना है कि प्रथम शताब्दी से लेकर के तृतीय शताब्दी के बीच में लांजाइनस का जन्म हुआ होगा। लांजाइनस का यूनानी भाषा का नाम लोंगिनुस, लोंगिनुस तथा अंग्रेजी भाषा में लोंजाइनस है। तो चाहे लोंगिनुस आए या लोंजाइनस आए, ये दोनों नाम एक ही है। इनकी प्रमुख रचना पेरीइप्सुप है, जिसका अंग्रेजी में अनुवाद on the sublime, on the sublime इस नाम से हुआ है। ऑन द सबलाइम को ही उदात्त की संज्ञा दी गई है। लोंजाइनस पश्चिम यूनानी भाषा का पहला पूर्ण आलोचक था। लोंजाइनस ने काव्य को श्रेष्ठ बनाने वाले तत्वों पर विचार करते हुए इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया है कि वे उदात्त को श्रेष्ठ बनाने वाले तथा कवि को प्रतिष्ठा दिलाने वाला तत्व मानते हैं। वे उदात्त तत्व को ये मानते हैं कि कवि को प्रतिष्ठा दिलाने वाला है और काव्य को श्रेष्ठ बनाने वाला है। उदात्त सिद्धांत द्वारा उन्होंने यह स्पष्ट किया है कि कोई भी कलाकृति या कोई भी काव्यकृति बिना उदात्त तत्व के श्रेष्ठ रचना नहीं हो सकती। उदात्त भाषा पांच, उदात्त भाषा के प्रमुख पांच स्रोत हैं। लोंजाइनस इनको अनिवार्य तथा महत्वपूर्ण मानता है। जैसे पहला है महान विचार या धारणा, दूसरा है भावावेश की तीव्रता, तीसरा है अलंकार, चौथा है भाषा और पांचवा है गरिमा में रचना विधान। तो महान विचार और भावावेश की तीव्रता, इन दोनों का संबंध तो ये जन्मजात होते हैं, इनका संबंध काव्य के अंतरंग पक्ष से है। और अलंकार, भाषा और गरिमा में रचना विधान ये कलागत हैं, अतः ये बहिरंग पक्ष से हैं। अब लोंजाइनस का जो सिद्धांत है वो उदात्त सिद्धांत कहलाता है। लोंजाइनस ने अपने पेरीउपसुप, ध्यान रखिएगा, पेरीउपसुप नामक ग्रंथ में उदात्त सिद्धांत के लिए द सबलाइम शब्द का प्रयोग किया है, जिसका अर्थ है ऊंचाई पर ले जाना या ऊपर उठना।
इसे ही लोंजाइनस काव्य की आत्मा मानते हैं और कहते हैं कि इसी के कारण हमें काव्य में आनंद की प्राप्ति होती है। यानी लोंजाइनस का ग्रंथ पूछेगा तो पेरी उपसुप आपको ध्यान रखना है। ये उदात्त सिद्धांत को महत्व देते हैं और उदात्त सिद्धांत के लिए द सबलाइम शब्द का प्रयोग करते हैं। लोंजाइनस बताते हैं कि साहित्य पाठकों या श्रोताओं को आवेगपूर्ण अनुभूति की नवीन ऊंचाई तक जिन गुणों के कारण ले जाता है वे ही उसके प्राण तत्व हैं। साहित्य का यह उदात्त गुण अन्य सभी गुणों से महान है। ध्यान रखिएगा, उदात्त की चर्चा लोंजाइनस काव्यशास्त्र में करते हैं। लोंजाइनस के अनुसार उदात्त अभिव्यंजना के वैशिष्ट्य और उत्कर्ष का नाम है। क्या कह रहे हैं कि उदात्त अभिव्यंजना के वैशिष्ट्य और उत्कर्ष का नाम है और यही एकमात्र ऐसा आधार है जिसका सहारा लेकर महान कवियों और लेखकों ने गौरव और यश से अमर हुए हैं। तो ये मैं चर्चा कर रहा था लोंजाइनस के उदात्त सिद्धांत की, और कुछ बातें और इनके बारे में आप सुन लें, जान लें। हमने अभी आपसे बताया कि ये लोंगिनुस नाम है इनका, लोंगिनुस ग्रीक भाषा में, और अंग्रेजी में इसे लोंजाइनस, लोंजाइनस कहते हैं। परंपरागत रूप से काव्य में उदात्त तत्व ऑन द सबलाइम इस न, इस कृति के रचनाकार माने जाते हैं। इस कृति में अच्छे लेखन के प्रभावों की चर्चा है। लोंगिनुस का असली नाम तो ज्ञात नहीं है, वह यूनानी काव्यालोचन का शिक्षक था। उसका काल पहली सदी से लेकर के तीसरी सदी तक होने का ये अनुमान मात्र है। लोंजाइनस ने काव्य को श्रेष्ठ बनाने वाले तत्वों पर विचार करते हुए इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया है कि वे उदात्त को काव्य को श्रेष्ठ बनाने वाला तथा कवि को प्रतिष्ठा दिलाने वाला तत्व मानते हैं। यह उदात्त महान विचारों, संगठित अलंकार योजना, आभिजात्य पद रचना तथा प्रभाव की गरिमा में निहित है। वे वागाडंबर, बालेयता और भावाडंबर को उदात्तता में बाधक तत्व मानते हैं। वागाडंबर को और भावाडंबर को। परिचय के बारे में आपसे मैंने चर्चा की कि जिस प्रकार भारतीय काव्यशास्त्र में काव्य के स्वरूप और उसकी आत्मा को लेकर विभिन्न मतों का प्रतिपादन हुआ, कभी रस संप्रदाय आपने पढ़ा, वक्रोक्ति संप्रदाय पढ़ा, औचित्य संप्रदाय पढ़ा, उसी प्रकार पाश्चात्य आलोचना के क्षेत्र में विभिन्न युगों में विभिन्न चिंतकों ने काव्य या साहित्य के मूल तत्व की खोज की है। प्लेटो ने अनुकरण को साहित्य का मूल तत्व माना। मान लो परीक्षा में पूछे आपसे कि प्लेटो किसको साहित्य का मूल तत्व मानते हैं, तो वो अनुकरण, अनुकरण को मानते हैं प्लेटो। और इनका पल्लवन अरस्तु ने अपनी दृष्टि से किया और विरेचन को साहित्य का उद्देश्य। प्लेटो ने अनुकरण को साहित्य का मूल तत्व माना, इनका पल्लवन अरस्तु ने अपनी दृष्टि से किया और विरेचन को साहित्य का उद्देश्य स्वीकार किया।
इसी प्रकार लोंजाइनस का उदात्त सिद्धांत है। इस सिद्धांत के द्वारा उन्होंने यह स्पष्ट किया है कि कोई भी कलाकृति या काव्यकृति बिना उदात्त तत्व के श्रेष्ठ रचना नहीं हो सकती। श्रेष्ठ वही है जिसमें रचयिता का गहन चिंतन और अनुभूतियां रहती हैं। रचनाकार का यह अनुभूति तत्व अपनी महानता, उदात्तता, भव्यता या गरिमा के कारण रचना को महान बनाता है। रचना या कृति शिल्प के द्वारा अभिव्यक्त पाती है, किंतु उदात्त रचना का लेखक अपनी रचना में शिल्प के सौंदर्य की अधिक चिंता न करके उसमें निहित अनुभूति को ही सबल बनाने का यत्न करता है। इस उदात्त सिद्धांत को प्रस्तुत करने वाले आचार्य लोंजाइनस हैं। इनका यूनानी भाषा का नाम लोंगिनुस तथा अंग्रेजी भाषा में उच्चरित लोंजाइनस है। इनकी रचना का नाम पेरीहुत्सुम, पेरीहुत्सुम है, जिसका अंग्रेजी में on the sublime, on the sublime नाम से अनुवाद किया गया है। इसी को हिंदी में उदात्त की संज्ञा दी गई है। इसका ग्रंथ पाश्चात्य साहित्य शास्त्र का प्रमुख ग्रंथ है। आइए उदात्त के कुछ स्वरूप पर हम आपसे चर्चा कर लें। लोंजाइनस ने उदात्त की परिभाषा और उसका सामान्य परिचय जिस रूप में दिया है, उससे प्रतीत होता है कि उनके समय में यह शब्द इतना अधिक प्रचलित हो गया था कि उन्होंने इसका विस्तृत परिचय देने की कोई आवश्यकता नहीं समझी। फिर भी उदात्त के स्वरूप को स्पष्ट करते उन्होंने इतना कहा, Sublimity is a certain distinction and excellence in expressions, अर्थात अभिव्यक्ति की विशिष्टता और श्रेष्ठता का नाम उदात्त है। अभिव्यक्ति की विशिष्टता और श्रेष्ठता का नाम उदात्त है। इसी को लक्ष्य करके हिंदी आलोचकों ने यह स्वीकार किया है कि किसी रचना में उदात्त, किसी रचना में उदात्त तत्व उपयुक्त तथा गरिमापूर्ण शब्द विधान, आवेग को दीप्त करने वाली अलंकार योजना तथा रचना विधान द्वारा अभिव्यक्त होता है। लोंजाइनस ने काव्य के उदात्त को वक्तृता से एकदम भिन्न बताया है, क्योंकि काव्य में श्रोताओं पर उदात्त का प्रभाव तन्मयता के रूप में होता है, प्रवर्तन के रूप में नहीं। इस कारण लोंजाइनस की दृष्टि में भव्य कविता वही है जो आनंदातिरेक के कारण हमें इतना निमग्न और तन्मय कर दे कि हम ऐसी उच्च भावभूमि पर पहुंच जाएं जहां वर्ण विषय विद्युत प्रकाश की भांति आलोकित हो उठता है। इस दृष्टि से लोंजाइनस को आनंदातिरेक और विश्वनाथ के विगलित वेद्यांतर में बहुत कुछ साम्य देखा जा सकता है। उदात्त के स्वरूप के अंतर्गत लोंजाइनस में मनोवैज्ञानिक और व्यवहारिक दोनों दृष्टियों को सामने रखा। इसी से उन्होंने एक ओर उदात्त के आंतरिक तत्वों का उल्लेख किया है और दूसरी ओर उसके बाह्य पक्ष की भी विवेचना की है।
उदात्त का मूल आधार क्या है? उदात्त का मूल आधार क्या है? क्या वह वक्ता या लेखक की जन्मजात प्रतिभा पर आधारित होता है या उसका प्रस्फुटन शिक्षा दीक्षा से विचार किया जा सकता है या अभ्यास पर निर्भर है? इन प्रश्नों पर विचार करते हुए लोंजाइनस ने मध्य मार्ग का अनुकरण किया है। उनके विचार से उदात्त ना तो सर्वथा प्रतिभा सापेक्ष है और न पूर्णतः अभ्यास सापेक्ष है। वस्तुतः उदात्त का आधार व्यक्ति का कोई एक पक्ष, एक गुण या एक प्रवृत्ति नहीं है, अपितु उसके पीछे संपूर्ण व्यक्तित्व की झलक होती है। अतः उदात्त का सृष्टा उदात्त व्यक्तित्व ही हो सकता है। महान प्रतिभाशाली, उच्च विद्वान एवं यशस्वी चरित्रवान व्यक्ति ही उदात्त या उद्घोषक हो सकता है। लोंजाइनस के अनुसार उदात्त आत्मा की महानता का प्रतिबिंब है। सच्चा उदात्त केवल उन्हीं में प्राप्य है जिनकी चेतना उदात्त एवं विकासोन्मुख है। यह सर्वथा स्वाभाविक है। ये सर्वथा स्वाभाविक है कि जिनके मस्तिष्क उदात्त धारणाओं से परिपूर्ण हैं, उन्हीं की वाणी से उदात्त शब्द झंकृत हो सकते हैं। बड़ी सुंदर सी बात है कि ये सर्वथा स्वाभाविक है कि जिनके मस्तिष्क उदात्त धारणाओं से परिपूर्ण हैं, उन्हीं की वाणी से उदात्त शब्द झंकृत हो सकते हैं। इस प्रकार उदात्त का संबंध केवल प्रतिभा, अध्ययन और भाषा के अध्ययन से नहीं, अपितु व्यक्ति के समूचे व्यक्तित्व से है। ध्यान रखिएगा, उदात्त का संबंध व्यक्ति के समूचे व्यक्तित्व से है। निष्कर्ष रूप में उदात्त अभिव्यंजना का प्रकर्ष और वैशिष्ट्य है। उदात्त का कार्य अनुनयन नहीं अपितु सम्मोहन है। उदात्त सर्जनात्मक या रचनात्मक कौशल से भिन्न तत्व है। उसका प्रभाव क्रमिक नहीं, आकस्मिक होता है और उसके अलौकिक आलोक से कथा चमक उठती है। अब उदात्त के स्रोत क्या हो सकते हैं? यद्यपि उदात्त के मूलाधार साहित्यकार के व्यक्तित्व की महानता में निहित है, फिर भी रचना में उदात्त का तत्व लाने में लोंजाइनस ने पांच स्रोतों की चर्चा की है। महान धारणाओं की क्षमता या विचारों की भव्यता, दूसरा है प्रेरणा प्रसूत आवेग या भावावेश की तीव्रता, तीसरा समुचित अलंकार योजना, चौथा उत्कृष्ट भाषा और पांचवा गरिमामय रचना विधान। उपर्युक्त पांचों तत्वों में से प्रथम दो जन्मजात अर्थात कवि प्रतिभा के अंग हैं और शेष तीन कला संबंधी विशेषताएं हैं।
उदात्त के स्रोतों में प्रथम स्थान विचार की महत्ता का है। इसी को लोंजाइनस ने शब्द भेद से आत्मा की भव्यता भी कहा है। उनका स्पष्ट कथन है कि उदात्त महान की आत्मा की प्रतिध्वनि होता है। उदात्त महान आत्मा की प्रतिध्वनि होता है। यदि आत्मा की यह महत्ता नैसर्गिक न हो तो उत्कृष्ट विचारों द्वारा उसे प्राप्त किया जा सकता है। महान शब्द उन्हीं के मुख से निकलते हैं जिनमें विचार गंभीर और गहन हो। महान विचारों से संपन्न आत्मोत्थान युक्त साहित्यकार ही उदात्त सृजन कर सकते हैं। लोंजाइनस की यह ऐसी अवधारणा है जिससे उनकी उदात्त प्रभाव संबंधी धारणा भी जुड़ी हुई है। उदात्त का प्रभाव आत्मातिक्रमण होता है, अनुनयन नहीं। यह धारणा इस बात को विशेषीकृत करती है कि आत्मातिक्रमण भव्य और महान विचारों की गरिमामयी अभिव्यक्ति से ही संभव है। वस्तुतः आत्मिक महानता उदात्त सृजना की पहली शर्त है। इसीलिए उदात्त का प्रभाव यानी ट्रांसपोर्ट भी नैतिक रूप से कल्याणकारी ही माना जाएगा। इस प्रकार उदात्त साहित्य का प्रभाव नैतिक तथा कलात्मक दोनों ही दृष्टियों से उत्तम माना जाना चाहिए। इस दृष्टि से लोंजाइनस और महाकवि मिल्टन एक ही स्तर पर उतरते हैं। मिल्टन के अनुसार महान साहित्यकार बनने के लिए महान और अति सम्माननीय वस्तुओं का अनुकरण करना चाहिए। मिल्टन का मत है कि मनुष्यों को यह भव्य वाणी सहज ही प्राप्त हो जाती है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि प्रतिभाशाली कवि अपने जीवन के संध्या काल में अस्त होते हुए सूर्य की तरह ठंडा हो जाता है और उसके परवर्ती काव्य में उदात्त की कमी दिखाई देने लगती है। ओदस्यु यानी ओद्युसेया में होमर की इसी अस्ताचल गामिनी प्रतिभा के दर्शन होते हैं। लोंजाइनस का कथन है, इलियट होमर की तरुणाई की रचना है। इलियट होमर की तरुणाई की रचना है क्योंकि इसमें गति और संघर्ष का प्राचुर्य है। इसके विपरीत ओडिसी का बहुलांश आख्यानात्मक है जो बुढ़ापे की देन है। हिंदी में मैथिली शरण गुप्त के विष्णुप्रिया और रत्नावली इसी प्रकार के काव्य हैं जिनमें इनकी प्रतिभा का अपकर्ष देखा जा सकता है। पंत और बच्चन का परिवर्ती काव्य भी इसका उदाहरण है। प्रेरणा प्रसूत आवेग या भावावेश की तीव्रता। अभी आप समझ सकते हैं कि यदि कभी आपसे परीक्षा में पूछे कि उदात्त सिद्धांत और भारतीय काव्यशास्त्र, तो लोंजाइनस का उदात्त सिद्धांत पाश्चात्य समीक्षा की देन है। उनका उदात्त जीवन के अर्जित पक्ष की अभिव्यक्ति है, मधुर पक्ष के लिए उसमें कोई स्थान नहीं है। अतः जीवन के आधे पक्ष का विवेचन करने के कारण उनका शास्त्र अधूरा है। भारतीय काव्यशास्त्र की पूर्णता उसमें कहाँ, जिसमें ओज के साथ माधुरी गुण भी है। एक और वीर और अद्भुत रस हैं तो दूसरी ओर श्रृंगार और हास्य रस हैं। वह संपूर्ण मानव की कृति है। लोंजाइनस की धारणा में इस एकांगिता का कारण यह है कि उसने अपने ग्रंथ की रचना भाषण शास्त्र के रूप में की थी, काव्य शास्त्र के रूप में नहीं।
इसीलिए सफल भाषण के लिए महत्वपूर्ण तत्वों का ही निर्वचन इसमें मिलता है। मेरे ख्याल से आपने बहुत सारी बातें जान ली होंगी और वागाडंबर, भावाडंबर और शब्दाडंबर ये उदात्त के, उदात्त की परिभाषा में परिभाषित करते हैं। उदात्त का प्रभाव आनंद और उदात्त की जब भी चर्चा आएगी तो आपको लोंजाइनस का नाम याद रखना है। तो मित्रों, आज बस इतना ही। फिर किसी नई वीडियो के साथ हम आपके सामने उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्ते संस्कृत।